दोस्तों, अपने बिजली के बिल में mobile number कैसे अपडेट करें? देखो, अब तरीका जो है वह बदल चुका है। पहले किसी और तरीके से अपडेट होते थे, अब किसी और तरीके से mobile number update करना पड़ता है, जिसके लिए प्रोसेस जो है चेंज कर दिया गया है। तो मैं आपको बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप कैसे आप नंबर को चेंज कर सकते हैं अपने बिजली के बिल में। तो बिल बिजली के बिल में नंबर चेंज करने के लिए पहले प्रोसेस सिर्फ कॉल करके आप सिक्योरिटी क्वेश्चंस का आंसर दो और अपडेट हो जाता था, लेकिन अब नहीं होता है। अब आपको customer care पर कॉल करके customer care से बात करनी पड़ेगी। वो आपको एक लिंक भेजेंगे आपके नंबर पर, उस लिंक को ओपन करके, वो लिंक इस तरीके से ओपन होगा, इसमें आपको अपनी डिटेल्स कुछ फिल करनी है और अपने आईडी या फिर अपने प्रॉपर्टी के पेपर्स आपको यहाँ पर अपलोड करने पड़ेंगे। Then उसके बाद ही आपका नंबर चेंज होगा। तो दोस्तों, मैं बताता हूँ आपको स्टेप बाय स्टेप कैसे करना है। आपको जो लिंक भेजा जाएगा उस लिंक को ओपन कर लेंगे, जो कि इस तरीके का होगा। इस जगह पे आप अपना सीए नंबर डालेंगे, यहाँ पर ये कैप्चर कोड डाल करके वैलिडेट सीए कर देंगे। दोस्तों, आप जैसे ही लॉगिन करेंगे तो इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा, जिसमें आपकी सारी डिटेल्स यहाँ पर शो करेंगे। आपका नाम, mobile number जो एग्जिस्ट है करंट में, ये सारी चीज़ें डिटेल आपकी आ जाएंगी। उसके बाद दोस्तों एप्लीकेशन रिक्वायर्ड पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको दो ऑप्शंस आएंगे, contact detail update required, contact detail removal required. आपको यहाँ पर कॉन्टैक्ट डिटेल अपडेट पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर अपना पैरामीटर सेलेक्ट करना है, mobile number, और यहाँ पर सेलेक्ट करना है what do you want to update detail. यहाँ पर दोस्तों आपको तीन ऑप्शन दिखेंगे, get OTP on registered mobile number, get OTP registered mail या फिर अपलोड डॉक्यूमेंट। अब mobile number आपका चालू नहीं है या फिर किसी और के पास है, आप ओटीपी नहीं भेज सकते, ओटीपी नहीं ले सकते, तो आप इस पर क्लिक करोगे अपलोड डॉक्यूमेंट प्रूफ। Then उसके बाद दोस्तों यहाँ पर अपलोड आरसी का ऑप्शन आ जाएगा। अपलोड आरसी मतलब यहाँ पर आपको अपना डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, अपने आईडी प्रूफ यहाँ पर अपलोड करनी है। यहाँ पर अपनी आईडी प्रूफ अपलोड करके दोस्तों वैलिडेट पर क्लिक कर देंगे। Then यहाँ पर आपको अपना जो करंट mobile number है, जो आप अपडेट करना चाहते हो बिजली के बिल में, अब जो नया नंबर आप अपडेट करना चाहते हो वो यहाँ पर फिल करेंगे और फिल करके यहाँ पर सबमिट कर देंगे। और दोस्तों आपके पास इस तरीके की स्क्रीन आ जाएगी, इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा, जिसमें आपको नोटिफिकेशन नंबर, यहाँ पर रिक्वेस्ट नंबर आपको दिखाई देगा। एक ऐसा छोटा सा मैसेज आएगा, इस चीज़ का ध्यान दें, अगर ये हट गया तो प्रॉब्लम हो जाएगी। और यहाँ पर आप देखेंगे रिक्वेस्ट नंबर यहाँ पर आपको शो करेगा, इसको आप नोट कर लेंगे। और यहाँ पर लिखा हुआ है दोस्तों तीन से चार दिन बाद आप अपना स्टेटस जो है चेक कर सकते हैं। उन्नीस एक सौ चौबीस पे कॉल करके आप अपना स्टेटस भी पता कर सकते हैं। अगर किसी डॉक्यूमेंट में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है या किसी भी डॉक्यूमेंट्स में त्रुटि है किसी प्रकार की, तो आप customer care पर कॉल करके अपनी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं और दोबारा से फिर रिक्वेस्ट आप डाल सकते हैं। धन्यवाद।